क्लास आप लोग का होने वाला है बच्चों, जैसा कि हम लोग का दो दिन का स्ट्रेटजी चल रहा था बच्चों हिंदी का, ठीक है। इसमें बच्चों हमने पहला प्रश्न कर लिया था आप लोग का, दूसरा प्रश्न भी कर लिया था, ठीक है, और तीसरा प्रश्न भी हमने आप लोग का बच्चों पूरा अच्छी तरीके से किया था। चौथा प्रश्न भी बच्चों शाम को हो गया था रात में नौ बजे, ठीक है। और पांचवा प्रश्न शुरू करेंगे बच्चों। पांचवें प्रश्न का आज क वाला सेक्शन इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं बच्चों। इसमें हम क सेक्शन पढ़ने वाले हैं और इसमें बच्चों हम क्या करेंगे कि आपके पांच जो महत्वपूर्ण लेखक हैं उनका परिचय बच्चों, जो कि सब सीमा अस्सी रहेगी। पाँच नंबर का एक क्वेश्चन आता है आपके बोर्ड एग्जाम में, पूरा कंप्लीट करेंगे बच्चों, आपके एक भी नंबर ना छूट जाए इसके लिए हम पूरी प्रॉपर तैयारी करवा रहे हैं बेटा। आइए शुरू करते हैं, ठीक है। देखिए इसमें हम पांच महत्वपूर्ण लेखकों का जीवन परिचय लेकर आए हैं बच्चों, ठीक है। प्रश्न इसी प्रकार का आपसे पूछा जाएगा। देखिए पहला है वासुदेव शरण अग्रवाल जी का, बहुत ही इंपॉर्टेंट है बेटा, आप लोग इंपॉर्टेंट लिख लीजिएगा इसे, इंपॉर्टेंट है बच्चों, ठीक है। पहले इनके बारे में अच्छी तरीके से समझते हैं बच्चों। श्री वासुदेव शरण अग्रवाल जो लेखक हमारे हैं बच्चों, वासुदेव शरण अग्रवाल जी का जन्म 1904 ईस्वी में, ठीक है बच्चों, काशी के एक संपन्न अग्रवाल जो कि वैश्य परिवार होता है बच्चों, इनमें हुआ था। समझ में आ रही है बात? चलिए, प्रारंभिक शिक्षा प्राप्त करने के बाद आप उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए काशी हिंदू विश्वविद्यालय में प्रविष्ट हुए। यानी कह रहे हैं बच्चों, जब प्रारंभिक शिक्षा इनको मिल गई तो ये उच्च शिक्षा के लिए बीएचयू चले आए और वहाँ पे इन्होंने अपना एडमिशन ले लिया, प्रविष्ट हो गए और वहीं से इन्होंने क्या की बच्चों, अपनी बीए की परीक्षा पास की। इसके बाद लखनऊ विश्वविद्यालय से एमए, पीएचडी तथा डिलीट की बच्चों उपाधियां प्राप्त की, ठीक है। आपने संस्कृत, पाली तथा प्राकृतिक भाषा प्राकृत भाषाओं तथा प्राचीन भारतीय साहित्य की गंभीर अध्ययन मनन किया। इतिहास तथा पुरातत्व तत्व विज्ञान के आप प्रकांड पंडित थे। मतलब कहने का मतलब है बच्चों, इन्हें इतिहास और पुरातन विज्ञान का भी बहुत ज़्यादा नॉलेज था। काशी हिंदू विश्वविद्यालय में आपने पुरातत्व विभाग के अध्यक्ष तथा आचार्य पद को सुशोभित किया। यानी करें बच्चों, काशी हिंदू विश्वविद्यालय में बच्चों, ठीक है, पुरातत्व विभाग के यह बच्चों अध्यक्ष थे और प्राचार्य भी थे। सन उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में आप परलोक सिधार गए, यानी उन्नीस सौ सड़सठ में बच्चों इनका मृत्यु हो गया। श्री वासुदेव शरण अग्रवाल के व्यक्तित्व का निर्माण एक सचेत शोधकर्ता, विवेकशील विचारक तथा एक सहृदय कवि के योग से हुआ। अतः इनके निबंधों में ज्ञान का आलोक, चिंतन की गहराई और भावोद्रेक की तरलता एक साथ लक्षित है।
साहित्यिक परिचय बच्चों बहुत जरूरी है समझना हमारे लिए। अग्रवाल जी हिंदी के प्रतिभाशाली तथा विचारशील लेखक थे। आपने निबंध, आलोचना तथा इतिहास आदि पर अनेक ग्रंथों की रचना की, किंतु साहित्य जगत में आपकी सर्वाधिक ख्याति निबंधकार के रूप में हुई। आपने अपने निबंधों के विषय में, ठीक है, निबंधों के विषय भारतीय इतिहास से चुने हैं। साहित्य, संस्कृत, जनपदीय साहित्य तथा प्राचीन भारतीय साहित्य से संबंधित विषयों पर आपने उत्तम लेख लिखे हैं। इनके निबंध अत्यंत सारगर्भित तथा गवेषणा पूर्ण है। वैदिक साहित्य, दर्शन, पुराण और महाभारत पर इन्होंने गवेषणात्मक लेख लिखे हैं। जायसीकृत पद्मावत की संजीवनी व्याख्या और बाणभट्ट के हर्ष चरित्र का इन्होंने सांस्कृतिक अध्ययन प्रस्तुत किया, जो हिंदी साहित्य के लिए गौरव की वस्तु है। संक्षेप में अग्रवाल जी एक गंभीर अध्येता, सचेत शोधकर्ता, विवेकशील विचारक और सहृदय चिंतक हैं। उनके साहित्य में उनके ज्ञान का प्रकाश, हृदय की भावुकता और चिंतन की गहराई स्पष्ट प्रतीत होती है। रचनाएँ बच्चों, निबंध संग्रह देखेंगे इनका, कल्प वृक्ष, पृथ्वी पुत्र, भारत की एकता, ठीक है बच्चों, भारत की एकता, माता भूमि, पुत्रोदय पृथ्व्या। आलोचना की बात करेंगे बच्चों, पद्मावत की संजीवनी व्याख्या तथा हर्ष चरित्र का सांस्कृतिक अध्ययन। इतिहास की बात करेंगे बच्चों, पाणिनिकालीन भारतवर्ष, ठीक है, पाणिनिकालीन भारतवर्ष। ओके डियर, दूसरे हैं बच्चों आप लोग के कवि। पहला आप लोग को समझ में आया बेटा? पहला समझ में आया तो दूसरा समझिएगा अच्छी तरीके से। कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर। प्रभाकर जी का जन्म सन 1906 ईस्वी में, ठीक है बच्चों, सहारनपुर जिले के देवबंद नामक कस्बे में एक साधारण ब्राह्मण परिवार में हुआ था। इनके पिता पंडित रामादत्त मिश्र एक सरल धार्मिक व्यक्ति थे जो पूजा पाठ और, और पौरोहित्य के आधार पर जीविका चलाते थे। ठीक है बच्चों, परंतु माता कुछ तीक्ष्ण स्वभाव की थी। इस बात का संकेत प्रभाकर जी के, ठीक है, मेरे पिताजी जो प्रभाकर जी हैं, ये कह रहे हैं मेरे पिताजी की आर्थिक स्थिति अच्छी न होने के कारण प्रभाकर जी की पढ़ाई लिखाई की ठीक से व्यवस्था न हो पाई। प्रारंभिक शिक्षा के नाम पर थोड़ा अक्षर ज्ञान सीखकर वे खुर्जा की संस्कृत पाठशाला में संस्कृत पढ़ने भेज दिए गए। ठीक है, इन्हें भेज दिया गया है संस्कृत पढ़ने के लिए। अपनी शिक्षा के विषय में उन्होंने स्वयं लिखा है, हिंदी शिक्षा सच माने पहली पुस्तक के दूसरे पाठ खटमल टमटम, फिर साधारण संस्कृत, बस हरिओम यानी बाप पढ़े न हम। ठीक है बच्चों, बाप पढ़े न हम, क्लियर है। ये था इनका बाप पढ़े न हम, बस हरिओम का मतलब क्या इन्होंने बताया बच्चों, बाप पढ़े न हम, क्लियर हो गया। चलिए, खुर्जा संस्कृत विद्यालय में पढ़ते हुए इन्होंने एक दिन प्रसिद्ध भारतीय जो बच्चों प्रसिद्ध राष्ट्रीय नेता थे आसफ अली खां का भाषण सुना। उनका इन पर इतना प्रभाव पड़ा कि इन्होंने पढ़ना छोड़कर सारा जीवन राष्ट्र की सेवा के लिए समर्पित कर दिया। बात है बच्चों 1930 से लेके 1932 तक की राजनीति से सर्वप्रथा सर्वथा अलग होकर अपने साहित्य और पत्रकारिता द्वारा राष्ट्र और हिंदी साहित्य की सेवा में लग गए तथा निरंतर सहारनपुर में रहकर आप नया जीवन और विकास नामक पत्रिका पत्रों का संपादन कर राजनीतिक और सामाजिक जागरण में संलग्न रहे। ठीक है बच्चों, और हुआ क्या कि 9 मई सन उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी को आपका परलोकवास हो गया। साहित्यिक बच्चों परिचय इनमें भी बहुत जरूरी है आपका। प्रभाकर जी श्रेष्ठ शैलीकार हैं। आप हिंदी में लघु कथा, संस्मरण, रेखा चित्र, रिपोर्ताज आदि कई गतिविधियों के प्रवर्तक और पोषक भी हैं। यह एक आदर्शवादी पत्रकार होता है बच्चों। इनकी पत्रकारिता स्वार्थ सिद्धि का साधन न होकर मानवीय मूल्यों मूल्यों की खोज और स्थापना का आधार है। आप एक निर्भीक पत्रकार हैं, तो इनके द्वारा संपादित नया जीवन और विकास नामक पत्रों से इनके निर्भीक और आशावादी विचारों का पता चलता है। स्वतंत्रता आंदोलन के समय इन्होंने, क्लियर है बच्चों, जब स्वतंत्रता आंदोलन का समय था बच्चों, तो उस समय इन्होंने स्वतंत्रता सेनानियों के बहुत से संस्मरण लिखे थे। याद आ रहा है बच्चों आप लोग को? क्लियर है? जिसमें भारतीय स्वतंत्रता संग्राम का इतिहास बोलता है तथा तत्कालीन परिस्थितियां तथा समस्याओं पर पर्याप्त प्रकाश भी पड़ता है। इस प्रकार प्रभाकर जी एक श्रेष्ठ पत्रकार, महान साहित्यकार तथा उच्च कोटि के देशभक्त हैं। रचनाएं देखें बच्चों, प्रभाकर जी के निम्नलिखित कृतियां प्रकाशित हो चुकी हैं। आकाश के तारे, धरती के फूल, जिंदगी मुस्काई, भूले बिसरे चेहरे, दिए जले शंख बजे, महके आंगन चहके द्वार, माटी हो गई सोना, बाजे पायलिया के घुंघरू, छड़ बोले कड़ मुस्काए। सहारनपुर में रहकर आपने दो पत्रिकाओं का संपादन भी किया। ये है नया जीवन और विकास। हिंदी साहित्य जगत में आप चिरकाल तक अमर रहेंगे, यानी कि लंबे समय तक। ठीक है बच्चों, लंबे समय तक हिंदी साहित्य आपको भूल नहीं पाएगा। हम लोगों को आपकी बहुत ही बच्चों कमी महसूस होगी। प्रभाकर जी की बात कर रहे हैं बच्चों, ठीक है, क्लियर है। तो इस तरीके से हमने दो कंप्लीट कर लिया बच्चों, बहुत ज़्यादा समय नहीं लगेगा, पाँच दस मिनट के अंदर में पूरा कंप्लीट हो जाएगा ना। Doctor Hazari Prasad Dwivedi most important इन्हें भी लगाएंगे बेटा, मोस्ट इंपोर्टेंट लगाएंगे क्योंकि ये आपके बिल्कुल समझ आइए कि बोर्ड एग्जाम में छप चुका है। डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का जन्म 1907 ईस्वी में जिला बलिया के अंतर्गत दुबे छपरा नामक गांव में हुआ था। इनका जन्म बलिया जिले के किस गांव में बच्चों? दुबे छपरा गांव में हुआ था। आपके पिता श्री अनमोल द्विवेदी उच्च कोटि के ज्योतिषी थे, ठीक है। हजारी प्रसाद द्विवेदी ने बसरिका के मिडिल स्कूल, जो बसरिका के मिडिल स्कूल है बच्चों, मिडिल स्कूल के से मिडिल पास किया। इसके पश्चात वाराणसी से हिंदू विश्वविद्यालय में प्रवेश किया, ठीक है बच्चों, वाराणसी से इन्होंने हिंदू विश्वविद्यालय में प्रवेश ले लिया। अस्वस्थ होने के कारण बीए की परीक्षा में सम्मिलित नहीं हो सके, ठीक है बच्चों, तबीयत नहीं ठीक थी जिसकी वजह से परीक्षा नहीं दे पाए थे। तत्पश्चात आप शांति निकेतन में हिंदी विभाग के अध्यक्ष पद पर नियुक्त हुए। उसके बाद इनको शांति बच्चों जो था निकेतन, ठीक है, उसके अध्यक्ष पद पर नियुक्त कर दिया गया। कविंद्र रविंद्र तथा आचार्य क्षितिमोहन से प्रेरणा प्राप्त कर अपने साहित्य का गंभीर अध्ययन किया और साहित्य निर्माण में जुट गए। समझ गए बेटा इस चीज को पूरा ध्यान से सुनिएगा, एक बार सुन लेंगे तो आप लोग को शायद याद भी हो जाए। लखनऊ विश्वविद्यालय ने इन्हें डिलीट की उपाधि से विभूषित किया, ठीक है। इसके पश्चात आप हिंदी, आप काशी हिंदू विश्वविद्यालय में हिंदी विभाग के अध्यक्ष पद पर सुशोभित हुए। देखो बेटा, जो बीएचयू था उसमें अध्यक्ष भी ये रहे थे, ठीक है, कि जिनकी बात हो रही है हमारी, किसकी बात हो रही है बच्चों? आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी की। उसके बाद पंजाब विश्वविद्यालय में, फिर चंडीगढ़ में हिंदी विभाग के अध्यक्ष को आपने सुशोभित किया। अब क्या हुआ बच्चा, यहाँ वे अवकाश प्राप्त करने पर आपने उत्तर प्रदेश सरकार की हिंदी ग्रंथ अकादमी में भी कार्य किया, ठीक है। 19 मई उन्नीस सौ उन्यासी को आप परलोकवासी हो गए, हमें छोड़कर चले गए बच्चों, ठीक है। अगला है साहित्यिक परिचय। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने मुर्द, ठीक है बच्चों, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी हिंदी के मूर्धन्य विद्वान थे। हिंदी और संस्कृत साहित्य का इन्होंने गंभीर अध्ययन किया था, ठीक है।
कबीर, सूर तथा तुलसी आदि भक्त कवियों पर गंभीर गवेषणा थी। सूर साहित्य ग्रंथ पर आपको इंदौर से स्वर्ण पदक तथा मंगला प्रसाद पारितोषिक मिला था। क्लियर हो गया बेटा? द्विवेदी जी आधुनिक युग के श्रेष्ठ समीक्षक और महान निबंधकार थे बच्चों, ठीक है। अपने धर्मों तथा मत मतांतरों के साहित्य को का, ठीक है बच्चों, साहित्य का अपने गंभीर मनन और किसकी बात करेंगे बच्चों, चिंतन किया था। विस्तृत यानी कि बहुत ही बड़ा ज्यादा ज्ञान, विस्तृत ज्ञान के साथ इनके साहित्य में हृदय पक्ष की कमी नहीं है। आलोचना में आप पहले अन्य मतों की समीक्षा करते हैं, फिर अपना निर्णयात्मक मत स्थिर करते हैं। सन उन्नीस सौ सत्तावन में इन्हें पद्म भूषण की उपाधि से विभूषित किया गया था। क्लियर है बेटा? एक बार बोलो यस सर, सभी बच्चे बोलो यस सर, एक बार क्लियर है बेटा? ठीक है, बोलो कि यस सर, ओके। चलिए यस सर बच्चे बोल रहे हैं, ठीक है, ओके डियर, ओके ओके। रचनाएं बच्चों देखें, द्विवेदी जी ने विविध विधाओं की रचनाएं की है। उनकी प्रमुख कृतियां बच्चों हिंदी साहित्य, हिंदी साहित्य का आदिकाल, हिंदी साहित्य की भूमिका, अशोक के फूल, कुटज, विचार प्रवाह, विचार और वितर्क, कल्पलता, आलोक, पूर्व साहित्य का मर्म, कालिका, कालिदास लालित्य योजना, सूरदास कम, कबीर साहित्य सहचर, बाणभट्ट की आत्मकथा, ठीक है बच्चों, चारु चंद्रलेख, पुनर्वा, निबंध संग्रह, संक्षिप्त पृथ्वीराज रासो, रासक, प्रबंध चिंतामणि, पुरातन प्रबंध संग्रह, प्रबंध कोश, विश्व परिचय, लाल कनेर, मेरा बचपन आदि। ठीक है बच्चों, क्लियर हो गया? ठीक है, चलिए वेरी गुड वेरी गुड। अगला है बच्चों प्रोफेसर जी सुंदर रेड्डी का, ठीक है, आ, इनके जीवन परिचय के बारे में थोड़ा सा हम समझ लेंगे। प्रोफेसर जी सुंदर रेड्डी ने तीन शताब्दी से अधिक समय तक आंध्र विश्वविद्यालय में हिंदी विभाग के अध्यक्ष पद को सुशोभित किया था बच्चों, ठीक है। तत्पश्चात उक्त विद्यालय में स्नातकोत्तर अध्ययन एवं अनुसंधान विभाग में अध्यक्ष, ठीक है। हाँ बिल्कुल बेटा, क्वेश्चन बताइएगा, बिल्कुल बेटा, इसे कंप्लीट कराएँ। क्वेश्चंस तो कराते जा रहे हैं बेटा, क्वेश्चन नंबर वन कराया, टू कराया, थ्री कराया, फोर कराया, पाँचवें का क करा रहा हूँ बेटा, ठीक है, पाँचवें का क करा रहा हूँ। जीवन परिचय यदि प्रोफेसर जी सुंदर रेड्डी का पूछेगा बेटा तो आपको ये लिखना है जो मैं बता रहा हूँ, बहुत ही छोटा सा और बहुत ही मस्त है, ठीक है, क्लियर है। इस समय इनके निर्देशन में हिंदी और तेलुगु साहित्य के विभिन्न प्रश्नों के तुलनात्मक अध्ययन पर शोध कार्य हो रहा है। आप एक श्रेष्ठ विचारक, समालोचक और निबंधकार हैं। प्रोफेसर जी सुंदर रेड्डी जी को बताया जा रहा है बच्चों कि ये क्या है, श्रेष्ठ विचारक, समालोचक और निबंधकार हैं। क्लियर है? इनका व्यक्तित्व और कृतित्व दोनों ही अत्यंत प्रभावशाली है। ठीक है, व्यक्तित्व और कृतित्व तो दोनों ही प्रभावशाली है। साहित्यिक परिचय की बात करेंगे बच्चा, साहित्यिक परिचय की बात करेंगे। प्रोफेसर जी सुंदर रेड्डी की साहित्यिक सेवा, साधना और निष्ठा सभी कुछ प्रशंसनीय है। यद्यपि आप हिंदीतर प्रदेश के निवासी हैं, तथापि हिंदी भाषा पर आपका अच्छा अधिकार है। आपके हिंदी और तेलुगु एक तुलनात्मक अध्ययन में साहित्य की प्रमुख प्रवृत्तियाँ तथा प्रमुख साहित्यकारों का अध्ययन प्रस्तुत किया गया। तमिल तेलुगु, ठीक है बच्चों, क्या बात कर रहे हैं, तमिल, तेलुगु, कन्नड़ और मलयालम दक्षिण भारत की चार प्रमुख भाषाएँ हैं। आपने इन चारों में ही साहित्य रचना की तथा इन चारों भाषा के साहित्यों का इतिहास प्रस्तुत करके अपनी शिखर प्रतिभा का परिचय दिया है। आप इस कृति के संबंध में उत्तर प्रदेश के भूतपूर्व राज्यपाल डॉक्टर बी गोपाल रेड्डी ने लिखा है कि यह ग्रंथ तुलनात्मक अध्ययन के क्षेत्र में पथ प्रदर्शक है। रचनाएँ की बात करें, रेड्डी जी की अभी तक निम्नलिखित रचनाएँ प्रकाशित हुई हैं। ठीक है, पहला है साहित्य और समाज, दूसरा है विचार, तीसरा है हिंदी और तेलुगु। ठीक है, विशेषताएँ किस युग की आ सकती हैं बेटा? ठीक है, विशेषताएँ बताते हैं आप लोग को, ठीक है, बताते हैं उस चीज को। फिलहाल थोड़ा सा इसको कंप्लीट आप लोग कर लेने दीजिए ना, एक बार इसे कंप्लीट करने लेने दीजिए बेटा। ठीक है, आगे देखें, अब कहाँ थे बच्चा, देखिए हम खुद ही भूल गए। ठीक है, चलिए। हाँ, भूतपूर्व राज्यपाल डॉक्टर बी गोपाल रेड्डी ने लिखा है कि यह ग्रंथ तुलनात्मक अध्ययन के क्षेत्र का पथ प्रदर्शक है। रचनाएँ रेड्डी जी की अभी तक निम्नलिखित प्रकाशित रचनाएँ थी बच्चों, साहित्य और समाज, मेरे विचार, हिंदी और तेलुगु, दक्षिण भारत की भुजाएँ और उनका साहित्य, वैचारिकी शोध और बोध, तेलुगु वेलुगु दारुल, लैंग्वेज प्रॉब्लम इन इंडिया। अगला है बच्चों लैंग्वेज प्रॉब्लम इन इंडिया। ठीक है, लैंग्वेज प्रॉब्लम इन इंडिया संपादित अंग्रेजी जो भी है बच्चों आप लोग का, ये सारी चीजें। ओके, चलिए, और doctor A P J Abdul Kalam, I think कि बच्चों इनके बाद खत्म ही है, आखिरी है बच्चों आप लोग का आखिरी है जी, बढ़िया से आप लोग समझिएगा doctor A P J Abdul Kalam ji का। ठीक है, देखिए doctor A P J Abdul Kalam Abul Pakir Zainul Abidin Abdul Kalam पूरा नाम है बेटा इनका, आप लोग याद रख लेना। ठीक है, का जन्म धनुषकोडी रामेश्वरम नगर तमिलनाडु में एक तमिल मुस्लिम ठीक है बच्चों, क्लियर हो गया। मैं क्या बता रहा था फिर से समझ लीजिएगा। डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम के बारे में बता रहा था, इनका पूरा नाम बता दिया था। इनके बारे में बता रहा था कि धनुषकोडी रामेश्वरम नगर जो है तमिलनाडु में एक तमिल मुस्लिम मछुआरे परिवार में 15 अक्टूबर सन 1931 में हुआ था। इनके माता पिता का नाम श्रीमती आशियम्मा तथा श्री जैनुअल आबदीन था बच्चों। ठीक है, माता पिता का नाम क्लियर हो गया। चलिए अगला है बच्चों आप लोग का कि अब्दुल जो है, ठीक है, अब्दुल कलाम ने स्थानीय स्कूल से प्राथमिक शिक्षा प्राप्त करने के बाद इन्होंने स्वार्टज हाई स्कूल रामनाथपुरम से हाई स्कूल की परीक्षा उत्तीर्ण की। इन्होंने सन उन्नीस सौ, ठीक है बच्चों ये क्या है थोड़ा सा इरेज करें, सन 1950 ईस्वी में Saint Joseph college, Saint Joseph college जो है बच्चों त्रिचुरापल्ली में से विज्ञान एवं स्नातक परीक्षा उत्तीर्ण करने के बाद मद्रास तकनीकी संस्था से उड्डयन अभियांत्रिकी फोर्स में प्रवेश किया बच्चों। ठीक है, उड्डयन अभियांत्रिकी में बहुत अच्छे अंक से उत्तीर्ण होने के बाद इनकी नियुक्ति रक्षा मंत्रालय के तकनीकी विकास एवं निर्माण निदेशालय, ठीक है बच्चों, हो गया। चलिए, निर्माण निदेशालय में 250 रुपये प्रतिमाह पर वरिष्ठ वैज्ञानिक सहायक के रूप में हो गई है। तदुपरांत यहीं पर रॉकेट इंजीनियर नियुक्त हुए और यहीं से चार माह के प्रशिक्षण हेतु नासा गए वहाँ। ठीक है बच्चों, समझ में आ रहा है क्या कह रहा हूँ? ध्यान से समझिए आप लोग इस चीज़ को। कह रहा हूँ कि उसके बाद क्या हुआ बच्चों कि रॉकेट इंजीनियर नियुक्त हो गए, रॉकेट इंजीनियर नियुक्त हो गए, ठीक है, और यहीं से चार माह के प्रशिक्षण हेतु नासा गए। वहाँ से लौटते ही इन्हें रॉकेट संयोजन एवं सुरक्षा विभाग के, ठीक है बच्चों, इसका अध्यक्ष बना दिया गया आपके नेतृत्व में। 18 जुलाई, ठीक है बच्चों, 18 जुलाई इस क्लियर हो गया। 18 जुलाई में आप पद्म भूषण से सम्मानित हुए। आपको डीआरडीओ के निदेशक का पद सौंपा गया। पृथ्वी, त्रिशूल, नाग, आकाश तथा अग्नि जैसी मिसाइलें छोड़कर आप मिसाइल पुरुष कहे जाने लगे। 1990 ईस्वी में आपको पद्म भूषण से सम्मानित, ठीक है बच्चों, उपाधियां दी। आपको श्री अटल बिहारी वाजपेयी ने अपना सुरक्षा सलाहकार नियुक्त किया सर उन्नीस सौ अंठानबे में बच्चों, ठीक है, उन्नीस सौ अंठानबे ईस्वी में पोखरण परीक्षण करके अपने विश्व को भारत की शक्ति का प्रदर्शन दर्शन करा दिया। तत्कालीन राष्ट्रपति के द्वारा, ठीक है बच्चों, जो तत्कालीन राष्ट्रपति हैं डॉक्टर के आर नारायणन ने आपको भारत रत्न की उपाधि से सम्मानित किया। श्री कलाम सन 2002 में भारत के ग्यारहवें राष्ट्रपति रहे। लंच हुआ है बच्चों, ठीक है। क्या करा बच्चों, 2002 में भारत के ग्यारहवें राष्ट्रपति ये बने थे। ये चीज़ क्लियर होगी। हेलो आशीष, कैसे हो बेटा? ठीक है, हो गया कि नहीं ये चीज़ क्लियर बेटा? 27 जुलाई सन 2015 को शिलांग, जो कि मेघालय में पड़ता है, इसमें त्याग, तपस्या और प्रेम की मूर्ति श्री कलाम का असामयिक निधन हो गया बच्चों, ठीक है, इनका असामयिक ही निधन हो गया था, ठीक है। कह रहे हैं बच्चों इसमें क्या हो गया, इनका निधन हो गया। देश में प्रथम नागरिक से के दिल से निकली वह आवाज़ जो गहराई के साथ देश और देशवासियों के सुनहरे भविष्य के बारे में सोचती है बच्चों, ठीक है। अदम्य साहस, अदम्य साहस की बात कर रहे हैं बच्चों, मैं जीवन के अनुभवों से जुड़े संस्मरणों, रोचक प्रसंगों, मौलिक विचारों और कार्य योजनाओं का प्रेरणाप्रद चित्रण है। उनकी एक किताब, ठीक है बच्चों, उनकी एक किताब और आसमान 2009 ईस्वी में छपी, जिसमें उनकी आत्मकथा है जो उनके अद्भुत, ठीक है बच्चों, जीवन का वर्णन करता है, उनके अद्भुत जीवन का वर्णन करता है। जो भी बच्चे लाइव हैं बच्चों, गुड, सभी बच्चे एक बार कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएँगे। अंशुल, आशीष, दीपू, सभी बच्चे, ठीक है, जीवन का वर्णन करती है। अंग्रेजी में इंडोमिटेबल स्पिरिट शीर्षक से उनकी किताब 2007 में छपी हुई थी, ठीक है, जिससे विश्व भर पर सराहा गया। प्रेरणात्मक विचार नाम से बच्चों, ठीक है, जो प्रेरणात्मक विचार है इसके नाम से प्रकाशित कृति में वे लिखते हैं कि आप किस रूप में याद रखना रखें जाने चाहेंगे, आपको अपने जीवन को कैसे स्वरूप देना है, ठीक है बच्चों, ठीक है, आ, उसे एक कागज पर लिख डालिए। वह मानव इतिहास का सबसे महत्वपूर्ण इंसान नहीं है, ठीक है बच्चों, ये चीज़ समझ में आई आप लोग को? मानव इतिहास का महत्वपूर्ण पृष्ठ हो सकता है। और रचनाओं की बात करें बच्चों, रचनाओं की, तो डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम ने मूलतः अंग्रेजी में लेखन किया है, जिसके अनुवाद हिंदी भाषा में किए गए हैं। आपने प्रमुख रूप में 25 पुस्तकों की रचना की जो निम्नलिखित है। प्रमुख रूप में इन्होंने 25 पुस्तकों की रचना की थी बच्चों। India 2020 a vision for the new millennium, wings of fire, ignited minds, the luminous sparks, guiding souls, mission of India, inspiring thoughts, you are born to blossom, the scientist scientific India, ठीक है बच्चों, failure to success, Target three billion, you are unique, turning points, intimately, ये सभी उनकी रचनाओं के नाम है बच्चा, याद रखिएगा। Intimately, spirit, spirit of India, thoughts for change, we can do it, my journey, governance for growth in India, manifesto for change, forge your future, beyond 2020, the guiding line, reignited, the family and the nation. ठीक है बच्चों, क्या बोला आप लोग को? ठीक है, क्लियर हो गया। Nation transcendence, my spiritual experience etc, the life tree कविता संग्रह। ठीक है बच्चों, तो इस तरीके से हमने टोटली पाँच को कवर कर लिया बेटा। ठीक है, पाँच को कवर किया है, जितने भी लेखक परिचय थे बच्चों आप लोग का यहाँ पे बच्चों पाँच नंबर का काम हो गया है। अगली वीडियो जो आप लोग को मिलने वाली है बच्चों, खंड ख की मिलने वाली है, पाठ्यक्रम में निर्धारित कवियों का साहित्यिक परिचय। ठीक है बच्चों, कवियों का साहित्यिक परिचय क्लियर हो गया। चलिए तो आज की क्लास में इतना ही रहेगा। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, अपनों के प्यार के साथ, हल्के से मुस्कान के साथ कर दिखाओ कुछ ऐसा दुनिया करना चाहे आपके जैसा। मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय, खुदा हाफिज।